सेलो डालिया के आने वाले अपिसोड में आप देखेंगे किस तरह से फते और तेजो दूसरे घर में शिफ्ट हो गए हैं लेकिन फते और तेजो की मुश्किले बढ़ती हुई नजर आ रही हैं जहां एक तरफ फते दरसल एक दूसरे घर का आरेंज कर चुका है दूसरी तरफ तेजो वहां पर बेकाबू होती हुई नजर आएगी और बच्चो को मारते हुई नजर आएगी इसी बीच फते एक लड़की को आरेंज करेगा जिसके बारे में सिमरन उसे बताएगी और सिमरन के कहने पर सरीटा नमकी लड़की को लाया जाएगा फतेजो के घर में लेकिन जब पते घर छोड़कर जाएगा ओफिस उस वक्त सरीता तेजो को बाहर से ताले में बंद करके चली जाएगी इसके बाद हालत बिगड़ेगी तेजो की और यह देखकर पड़ोसी पते क्याने पर उस पर चिलाते हुए नजर आएगे दूसरी तरफ आप देखेंगे कि जैसमीन यश बाजबा को अपने जाल में पूरी तरह से फसाती हुए नजर आएगी वो इनसे चुकडी चुकडी बाते करेगी और इससे कई ऐसी बाते कहेगी जो वो समझ नहीं पाएगा दरसल वो उसे परफॉर्म करने के लिए कहेगी वीडियो कॉलिंग पर घरवालों से बात कराने की बात कहेगी और इसी बीच उस पर दबाव बनाती नजर आएगी इसी बीच आप देखेंगे सिम्मी गुरूपीद को भड़काती हुई नजर आएगी और गुरूपीद दरसल फते के बारे में सोच सोच कर काफी ज़दा परिशान होगी और वो इसी बीच सोचेगी जैसमीन के बारे में जैसमीन लगातार प्रेशराइज कर रही है इमोश बाजवा से कि वो घरवालों से मिलने से पहले उससे वीडियो कोलिंग पर बात करें यह सुनकर वो हैरान रह जाएगा इसी बीच आप देखेंगे कि फतेजों का घर छोड़कर यानि कि वो घर छोड़कर जो फते ने तेजों के लिए किराय पर लिया था फते पहुंचेग सिंदू हाउस यहां सिंदू हाउस फते पहुंचेगा और वहां पर रूपी और सत्ती के सामने वो दर शर्ते रखता हुआ नजर आएगा दरसल फते कहेगा कि अगर उन्हें तेजों को अपने ही घर में रखना है तो दो शर्ते उसे मनजूर करनी होंगी एक तो कि वो खान पर तेजों को अपने साथ रखेगा और ऐसा करते हुए वो दो शर्ते सामने रखेगा सत्ती के और रूपी के और वो दोनों शर्ते मान लेंगी और इसी भीच आप देखेंगे कि पैसे देता हुआ नजर आएगा फते तेजों के पिता को वाली यह सब देखकर जैसमीन के ह वो शूर जाएंगे जैसमीन जो सोच रही थी कि अब उसका काम आसान हो गया है और जैसमीन जो यह सपने बुनकर बैठे की कि अब तेजों उसके जंदगी से दूर जा चुकी है लेकिन जैसमीन को तवड़ा जटका लएगा यह देखकर कि तेजों और साथ ही साथ अफते अब पर्मानेंटली शिफ्ट हो गए है सिंदू हाउस में और यह देखना काफी जदा हैरान दायक रहेगा जैसमीन के लिए इसी बीच आप देखेंगे कि जैसमीन एक नवी चाल चलती होई नजर आएगी वो प्रेशराइज करेगी दोबारा से गुरू प्रीत को और साथ यह रहेख удив मिन में जयक कि बीचार बपिप्पा इचा के रहेखता है材 है